नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। मैं आपका स्वागत करता हूं HindidevTuts पर। और आज हम पढ़ रहे हैं advance bootstrap 3 in Hindi video series का तीसरा भाग, जिसमें हम बात करेंगे Grid System के बारे में। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले जानते हैं कि ये Grid System है क्या। What is grid system in web design. तो दोस्तों Grid System का मतलब a structure comprising a series of horizontal and vertical lines used to arrange content. चलिए इंग्लिश छोड़ते हैं, हम हिंदी में बात करते हैं। Grid System का मतलब होता है एक वर्टिकल लाइन, इसका मतलब सीधा सीधा या तो लेफ्ट टू राइट हॉरिजॉन्टल, ठीक है ना। इस दोनों लाइन को मिला के अगर हम कंटेंट को सजाएं तो उसे हम Grid System कह सकते हैं। आगे में चल के ये सब डाउट आपका क्लियर होते जाएगा। Grid system is a way of providing a system that designer can work with to structure and present content and imagery in a much more readable and manageable way. अगर Grid System को लेके एक डिजाइनर अपने वेब लेआउट को बनाता है तो उसे बहुत ही अच्छा रीडेबल, मतलब आसानी से पढ़े जाने वाले और उसे मैनेज किए जाने वाले डिजाइन वो बना सकता है। दोस्तों आगे में चल के Grid System के बारे में और भी हम जानेंगे। ये था basic intro what is grid system. दोस्तों लेकिन हम पढ़ रहे हैं Advanced Bootstrap 3 और हम पढ़ेंगे bootstrap 3 का जो Grid System है उसके बारे में। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं bootstrap 3 Grid System के बारे में। Bootstrap 3 Grid System को रो और कॉलम्स के हिसाब से डिवाइड किया गया है। अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो उसे रो कह सकते हैं और टॉप टू बॉटम अगर वर्टिकल को देखें तो उसे हम कॉलम कह सकते हैं। अगेन एक रो को 12 कॉलम्स पे डिवाइड किया गया है दोस्तों। चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो दोस्तों आपको ये व्हाइट कलर का कन्वास नजर आ रहा होगा और हम इस व्हाइट कलर कन्वास को अभी के लिए अज्यूम करते हैं कि ये हमारा वेबसाइट है और इसके अंदर हम अपना bootstrap 3 का जो Grid System है उसे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले चलिए हम एक रो लेते हैं। तो देख रहे हैं दोस्तों हमने एक रो लिया, ये लेफ्ट टू राइट पूरा कवर कर लिया दोस्तों। यहाँ पे हम देख रहे हैं एग्जाम्पल ऑफ रो और हमने कंटेनर क्लास नहीं लिया था, इसीलिए ये पूरा वेबसाइट को कैप्चर कर रहा है दोस्तों। ये जो रो है पूरा जो वेब लेआउट है उसे कैप्चर कर रहा है लेफ्ट टू राइट। हमने अभी अभी एक रो लिया, हमारा जो वेब पेज था उसे फुली कैप्चर कर रहा है दोस्तों। लेकिन जब भी हम एक वेबसाइट बनाते हैं तो बहुत लोग होते हैं जो लेफ्ट राइट में मार्जिन छोड़ना चाहते हैं और टोटल जो कंटेंट है उसे सेंटर में रखना चाहते हैं दोस्तों। उसके लिए हम एक कंटेनर ले सकते हैं। तो चलिए हम भी एक कंटेनर क्लास लेते हैं।
ये जो रेड कलर आपको दिखाई दे रहा है, फिलहाल के लिए हम इसे कंटेनर एज्यूम करते हैं। उसके बाद इसके अंदर हम एक रो लेते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं दोस्तों, इस बार जहां तक कंटेनर है उसी के अंदर में रो आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन पहले जब हमने रो लिया था तो टोटल ही वेब पेज में लेफ्ट टू राइट पूरा कैप्चर कर रहा था। तो दोस्तों जब आप कंटेनर यूज करेंगे तो आपको लेफ्ट साइड में थोड़ा व्हाइट कलर दिखाई दे रहा है और राइट साइड में थोड़ा व्हाइट कलर दिखाई दे रहा है, वो मार्जिन आपको दिखाई देगा। और दोस्तों हमने अभी अभी पढ़ा था एक रो जो होता है उसे 12 कॉलन में डिवाइड किया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम एक 12 कॉलन का रो बनाते हैं इस कंटेनर के अंदर में। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये जो 12 कॉलन का रो है ये लेफ्ट टू राइट सिर्फ कंटेनर के अंदर में आ रहा है। एक बार आप कंटेनर ले लें तो जितना भी रो आएंगे सब कंटेनर के अंदर ही आएंगे, कोई बाहर नहीं जाएगा दोस्तों। तो हमने अभी अभी एक 12 कॉलन रो का एग्जाम्पल देखा। तो अगर मान लीजिए हमें 6 कॉलन 6 कॉलन बनाने हो तो, तो चलिए बना के देखते हैं। ये पहला 6 कॉलन, ये दूसरा 6 कॉलन। तो दोस्तों इससे पहले हमने 12 कॉलन का बनाया था। अब क्यों ना दोस्तों हमने 12 कॉलन लिया, 6 कॉलन लिया, अब हम 3 कॉलन का लेके देखते हैं। तो जब हम 3 कॉलन लेंगे यहाँ तक आएगा, फिर दूसरा वाला 3 कॉलन, तीसरा वाला 3 कॉलन और फोर्थ वाला 3 कॉलन। तो दोस्तों bootstrap 3 का जो रिस्पॉन्सिवनेस है उसे 4 ब्रेकिंग पॉइंट पे डिवाइड किया गया है डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस के लिए, जिसका नाम है एक्स्ट्रा स्मॉल, ये छोटा मोटा मोबाइल के लिए है, स्मॉल बड़ा मोबाइल और टैब के लिए है, मीडियम ये लो रेजोल्यूशन डेस्कटॉप के लिए है और लार्ज ये बड़ा डेस्कटॉप और लार्ज स्क्रीन के लिए है। तो दोस्तों अगर आप एक्स्ट्रा स्मॉल में कॉलन डिफाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लिख सकते हैं C O L hyphen X S hyphen और कॉलन का नंबर। यहाँ पे मैं 12 दिखा रहा हूँ, आप लिख सकते हैं 1 2 3 4 5 अप टू 12। उसी तरह स्मॉल में आप लिख सकते हैं C O L hyphen S M hyphen twelve. उसी तरह मीडियम में आप लिख सकते हैं colon hyphen M D hyphen twelve और लार्ज स्क्रीन पे आप लिख सकते हैं C O L colon hyphen L G hyphen twelve. तो दोस्तों आपने अभी तक जो देखा वो बेसिक थ्योरी था। थ्योरी के हिसाब से हम Grid System को समझने का कोशिश कर रहे थे और काफ़ी कुछ हमने समझा। नेक्स्ट एपिसोड में हम इसको डायरेक्टली कोडिंग पे डाइव करेंगे। हम कोड करके ये जो Grid System है उसके बारे में जानेंगे। 12 कॉलन, 6 कॉलन, 4 कॉलन, जितने भी कॉलन है ये सबको पहले कोड करके लाइव एग्जाम्पल देखेंगे Grid System के बारे में। उसके बाद उसके अगले एपिसोड में हम जानेंगे Grid System को कैसे हम कस्टमाइज कर सकते हैं और उसके आगे चलते हुए हम जानेंगे कि अपना खुद का Grid System हम कैसे बना सकते हैं दोस्तों। तो उम्मीद है आपको हमारा जो ट्यूटोरियल से ये अच्छा लगा होगा।
दोस्तों, ये एक प्रीमियम ट्यूटोरियल्स है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये जो Video Series है advance bootstrap 3 in Hindi only subscriber के लिए अवेलेबल है। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें लाइक करें और इसे शेयर करें। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों।